वर्मासर्स निशनात क्लासेस क्लास 12 के दिये तयार किये जारे हैं वीडियो में आपका फिर स्वागत है इसके पहले हम आपको बताए थे कि बोली या संधारित्र की धारिता कैसे निकाली जाती है जब बाहरी बोला भूधरित है और भीतरी बोला आविसित है वहां में कठनाई बताया थे कि जब हम भीतरी बोला को पुधरित करेंगे अब आखरी बोला को अबेसित करेंगे तो एक समस्या आए भी उस समस्या के समद्धार के लिए पैदे हम यह जो कोस्टन पढ़ा देते हैं आपको आसान लगेगा संधारित्रों का स्रेणी बद्ध स संधारित्र स्रीज कविने संधनक लिए सिरीज तो देखें यह जो करमें सी प्लेट है अहेदा अंधारी अधार्त अधारत को यह संधनक लेक है करीश कालर माइग यह संधनक लेट दूसरे संधारित्र के संगराहत से जोड़ाता है ऐसा करने से क्या होता है कि आप जब इसको कोई चार्द देते हैं तो इस्थिर विद्युक प्रेरण से विपरीत आदेश इससे आगशित होखर बीतर के सतावर प्रेड़ी देश और तो थ्री आदेश है चुकि थ्री है उस अब फिर यही ट्रिया जो फर्स्ट प्लेट पर कुई जितना चार्ज सेगेंड पर आया थी उतना ही विपरीत आवेश इसके संगराहत प्लेट पर प्रेरित होता है और इस पर प्रेरित मुक्त आवेश थर्ड प्लेश पर चलाता है फिर यह थर्ड के संगराहत प्लेट प हुआए और इस प्रेलित मुक्त आवेस को चुकि हम आँ हम लिए किस मुग्त आवेस को प्त्वी से एलेक्टरोन आखर भूाल 기분 कर देता है ये इसको यह जाता है यह एक चीज दोर करने कि इस तरह के करेक्शन में टर्मिनल क्वाइट्स अलग-अलग होने के कारण वीववांतर अलग-अलग लेकिन आभेस सब पर समान है चुकि आभेस को बटने का कोई उपाय नहीं इसके जश्ट बात आप देखिएगा समणातर क्रम संभन में चार इबटेगा यहां मठता क्या है विववांतर अगर्ण तीनों संधार पर अलग विववांतर जो तीनों का कुल योग है वही तोटलने विववांतर है अगर हम इन तीनों को हटा दें और एक अखेरा संधार पर चुले यह डालवां ताकि हम उतना ही चार्ड ने वही सोच समारा है चार्ड भी मेरा उतना ही है और विववांतर भी उतना ही है तो जाहिर है कि इसकी क्यापैसिट इस तीनों के क्यापैसिटी के समतुलिया होगा समतुलिया सब्दकात होता है कि तीनों कंडेंसर मिलकर जितना क्यापैसिटी प्रोड्यूस करेगा यह अकेला उतना ही क्यापैसिटी प्रोड्यूस करेगा और एक चीज़ आप देख रहे हैं कि यहां समतुलिया थारिफा घटी है क्योंकि यह है 1x2 सब्सक्राइब अधे चलाउपर 121 प्रीया आप इस दोलों को एक मेड़ करने तो यह कि आंसलों गिया आगे एक लाइन इसमें जोड़ देना चाहिए कि यदि हम इसी प्रकार एन संधार प्रव को जोड़े तो संतुल्य खारिता याँ पर जोड़ देना चाहिए कि इसी प्रकार एन संधार प्रव को समुहित करने पर वो भी दिस्क्राप्टि स्रेणी पर्व समुहित करने पर क्या होगा वन बाई सी पराबर वन बाई सी बन जोड़ वन बाई सी टू जोड़ सो और चलता रहेगा और लास्ट में क्या होगा जोड़ वन बाई सी एन होगा कि परिच्छा में कभी कभी केवल दो ही संधार इत्र देगा आजकर विहार वोट का एक्टैमिनेशन काफी हलका वने लगा है तो अगर आपको परिच्छा में ऐसा क्वेश्चन देता है कि दो संधार इत्रों को स्रेणी बत समुहित करें तो तीन मानने कभी जवरत नहीं ह है तो यह तक सिपित रही है का वन बाइसी बदाबर वन बाइसी बन जोड़ बन बाइसी तू कि लिए इसके बात वाले विडियों में हम देखते हैं कि जब संधार इत्रों को समाना अंतल प्रम में चोड़ा दाता है तब क्या